हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains पे। मेरा नाम आशीष कपलेश और आज हम शुरू करेंगे laws of thermodynamics के क्वेश्चन फॉर शॉर्ट आंसर्स। तो भैया देखो, इससे पहले वाली वीडियो में हमने thermodynamics का क्विक रिवीजन किया है। हमने बढ़िया तरीके से सारे जो कॉन्सेप्ट thermodynamics में आ सकते थे वो सारे पढ़ लिए, सारे फॉर्मूलाज हमें पता है। तो भाई उन्हीं के बेसिस पे अब हम शुरू करते हैं हमारे सवालों का सिलसिला। और सवालों के सिलसिले में सबसे पहले हमारे पास शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चंस आते हैं, जहां पे बेसिकली कॉन्सेप्चुअल टाइप क्वेश्चंस है। मतलब अगर आपको कॉन्सेप्ट्स वगैरह पता है तो आप इनको कर सकते हो इजीली, अगर कोई दिक्कत नहीं आएगी। और भाई कोई किसी क्वेश्चन में कोई दिक्कत आ भी गई तो मैं बैठूंगा ना, मैं बताऊंगा उसका आंसर क्या होगा। तो भाई हमेशा की तरह पेन और पेपर आपके पास होना चाहिए, ताकि जो भी क्वेश्चंस यहाँ पे आएंगे आप वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो और ये चेक करना जरूरी है क्या आप उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाते हो कि नहीं कर पाते हो। ठीक है, तो चलिए भाई शुरू करते हैं कहानी को with the very first question. सवाल कहता है, should the internal energy of the system necessarily uh, increases if the heat is added to it? भाई अगर मैं किसी सिस्टम में हीट ऐड करता हूं तो क्या उसका इंटरनल एनर्जी नेसेसरीली बोल रहा है, मतलब जरूरी है इंक्रीज होना ही चाहिए। अगर मैं किसी भी सिस्टम में हीट ऐड कर दूं तो उसका इंटरनल एनर्जी जरूरी है ये कि इंक्रीज होना ही चाहिए। हम्म, चलिए भाई साहब अब बताओ क्या करेंगे इसमें। सर किसी भी सिस्टम में अगर हीट देंगे तो उसका इंटरनल एनर्जी बढ़ना ही चाहिए, ऐसी बातें बोल रहा है वो। तो भाई from the first law of thermodynamics ये बात आप जानते हो, किया ट्राई तुम लोगों ने? हाँ भाई, किसी भी सिस्टम को अगर आप हीट दोगे तो डेफिनेटली सी बात है उसमें से कुछ पार्ट वर्क में यूटिलाइज हो जाएगा which is done by the system, और कुछ इंटरनल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा। यानी अगर आप हीट ऐड कर रहे हो तो इंटरनल एनर्जी बढ़ सकती है। लेकिन मान लो कोई एक ऐसा सिस्टम आ जाए, क्योंकि देखो ये एक जनरल सिचुएशन है according to the first law of thermodynamics. याद आ रहा है कुछ? First law of thermodynamics यही बोलता है, अगर आपने किसी सिस्टम को हीट दे दी तो वो सिस्टम उस हीट से, उस एनर्जी से वर्क करेगा और कुछ पार्ट को स्टोर कर लेगा इंटरनल एनर्जी के फॉर्मेट में, या फिर तो उसे वर्क करेगा या फिर सिर्फ इंटरनल एनर्जी में स्टोर करेगा। तो क्या कोई ऐसा सिस्टम है हमारे पास, क्या कोई ऐसा प्रोसेस है हमारे पास जिसमें कि अगर हीट किया जाए तो इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज ना आए? मतलब वो यही कहना चाहता है कि कोई ऐसा अगर मतलब इंटरनल एनर्जी इंक्रीज होनी ही चाहिए, नेसेसरीली इंक्रीजेस मतलब इंटरनल एनर्जी इंक्रीज होनी ही चाहिए अगर आप हीट ऐड करते हो। तो आप एक काम करो, उसको एक ऐसा प्रोसेस दिखा दो, उसको एक ऐसा सिस्टम दिखा दो जिसमें कि इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज ना हो। अगर आपने वो प्रोसेस दिखा दिया तो वो उसको हम मना कर देंगे कि नहीं, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है।
ठीक है, तो इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला पहले तो हम समझते हैं क्या होता है। अगर आपको याद आ गया हो तो बहुत बढ़िया बात है। It is N C V delta T. Delta T बोले तो चेंज इन टेम्परेचर, याद आ रहा है, change in temperature. Delta T क्या है? Change in temperature. Delta T होता है भैया चेंज इन टेम्परेचर। अब मैं बोलता हूं कि मान लो एक ऐसा प्रोसेस हमारे पास है जिसमें टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, जिसको हम प्यार से आइसोथर्मल प्रोसेस भी कहते हैं। हाँ, तो बात है आइसोथर्मल प्रोसेस की। आइसोथर्मल प्रोसेस में टेम्परेचर तो कांस्टेंट होता है भैया, आइसोथर्मल प्रोसेस में टेम्परेचर तो कांस्टेंट होता है भैया। तो अगर आइसोथर्मल प्रोसेस में टेम्परेचर कांस्टेंट है तो टेम्परेचर कांस्टेंट होने की वजह से delta T will be zero. So यहां पे डेल्टा यू will be zero. मतलब कि आइसोथर्मल प्रोसेस में डेल्टा यू जीरो होता है, यानी कि जितनी भी आप हीट सप्लाई करोगे that will be utilized for doing the work, है, यानी कि जितनी भी आप हीट सप्लाई करोगे that will be utilized for doing the work only. यानी कि आइसोथर्मल प्रोसेस है तो टेम्परेचर कांस्टेंट तो डेल्टा टी जीरो, जिसके कारण डेल्टा यू भी जीरो। मतलब कि साहब अगर आपने हीट ऐड करी तो उसके इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आएगा। No change in the internal energy, in the internal energy on, oh sorry, if heat is added, if heat is added. भैया यहां पे हीट अगर ऐड करोगे तो इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आएगा, बल्कि जो भी आप हीट सप्लाई कर रहे हो उससे वो सिस्टम क्या कर लेगा, वर्क कर लेगा। तो उससे वो सिस्टम क्या करेगा, वर्क कर लेगा। ठीक है, क्लियर है ये बातें? ये हमारा काम कंप्लीट हो गया। उनका सवाल क्या था हमसे? उनका भैया सवाल ये था कि इंटरनल एनर्जी जो है वो नेसेसरीली इंक्रीज होगी अगर हीट ऐड करते हैं। उसने बोला इंटरनल एनर्जी नेसेसरी मतलब कंपलसरी है, इंक्रीज होनी ही होनी है अगर आप हीट को ऐड करोगे। और आपने क्या किया, आपने उसका कॉन्ट्राडिक्शन दे दिया। आपने बोला कि भैया देखो तुम जो ये बात कह रहे हो ना, मैं उसके अपोजिट में एक बात और बता देता हूं तुम्हें। <laughs> तुम उसकी बात से सहमत नहीं हो, तुम उसकी बात को विरोध कर रहे हो। तो तुमने बोला कि देखो भैया इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला तो ये होता है जो हम पढ़ के आए हुए हैं। यहाँ पे एन नंबर ऑफ मोल्स होता है, सीवी पता है ना भैया, मोलर हीट कैपेसिटी, ठीक है, और वो भी कांस्टेंट वॉल्यूम पे हो जाती है। अपार्ट फ्रॉम दिस वो सारी प्रोसेस चलती है, चलो उसको छोड़ते हैं। यहाँ पे हमने बोला डेल्टा टी होता है चेंज इन टेम्परेचर। अब पॉइंट ये है कि भैया मान लो एक ऐसा प्रोसेस आ जाए जो कि हमारे पास आइसोथर्मल है। भाई ऐसा प्रोसेस आया जो कि आइसोथर्मल है जिसमें टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। अब भैया सीधी सी बात है, टेम्परेचर अगर कांस्टेंट हो गया तो डेल्टा टी तो जीरो हो जाएगा। अब डेल्टा टी जीरो हो जाए तो भैया जीरो से किसी को भी मल्टीप्लाई करो, आंसर विल बी जीरो, यानी उस केस में डेल्टा यू जीरो हो जाएगा। भाई डेल्टा यू जीरो करते ही डेल्टा क्यू यानी कि जो हीट ऐड करी है वो यूटिलाइज हो रही है इन डूइंग द वर्क। और ये वर्क क्या है? बाय द सिस्टम। ये कौन कर रहा है वर्क? सिस्टम काम करता है इस पे। अच्छा, this is the work done by the system. हाँ, this is the work done by the system. So the point is कि there is no change in the internal energy if heat is added. तो भाई उसकी बात हमने गलत साबित कर दी। हाँ तो बस बढ़िया, यही चाहिए था अपने को। तो बोलता है क्या इंटरनल एनर्जी नेसेसरीली इंक्रीज होगी? No, it is not necessary, not necessary that internal energy increases or heat is added. ये लो भैया आपका आंसर हो गया, कंप्लीट हो गया आपका आंसर। सो ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि हीट ऐड करोगे तो इंटरनल एनर्जी इंक्रीज होगी ही होगी। ऐसा कोई प्रोसेस भी आ जाता है कभी कभार हमारे पास, ऐसा कोई सिस्टम भी आ जाता है हमारे पास जहां पे टेम्परेचर कांस्टेंट हो या फिर इंटरनल एनर्जी जीरो भी हो जाती है। साइक्लिक प्रोसेस में जाओगे, साइक्लिक प्रोसेस में भी यही होता है भैया। ये तो चलो मैंने आइसोथर्मल का बोला, साइक्लिक प्रोसेस में जाओगे तो साइक्लिक प्रोसेस में इंटरनल एनर्जी जो होती है वो जीरो होती है, change in internal energy zero हो जाता है साइक्लिक प्रोसेस में। ये तो मैंने सिर्फ एक प्रोसेस बताया, इसके अलावा एक साइक्लिक प्रोसेस भी होता है, वहां पे भी यही कहानी है भाई कि वहां पे इंटरनल एनर्जी में जो चेंज होता है वो जीरो हो जाता है। तो उस केस में जो भी आप हीट सप्लाई करोगे, हीट ऐड करोगे, वो वर्क डन करेगा सिस्टम उससे, ठीक है। ये अपना पहला सवाल समाप्त हो गया भैया, छाप लो, नोट कर लिया सभी ने, समझ आता है ना तुम लोगों को? इन्होंने जो बोला था उसकी बात का अपोजिशन हमने दे दिया है, हमने प्रूव कर दिया कि नहीं ऐसी कोई जरूरी नहीं है ये बातें।
ठीक है, चलिए भाई अब आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर वन के बाद क्वेश्चन नंबर टू कहता है should the internal energy of a system necessarily increases, should the internal energy of a system necessarily increases if the temperature is increased. पहले वाले केस में उन्होंने हीट एड ऑन करने के लिए बोला था और इस वाले केस में वो टेम्परेचर की बातें कर रहे हैं। तो कहते हैं भैया कि अगर टेम्परेचर को बढ़ाओगे तो क्या इंटरनल एनर्जी नेसेसरीली इंक्रीज होगी? हाँ सोचो जरा, विचार करो, मैं बताता हूं बाद में क्या आंसर बनेगा इसका। चलिए भाई बढ़े यार। <clears throat> तो अगर टेम्परेचर को बढ़ाते हो तो इंटरनल एनर्जी बढ़ती है, ये वाली बातें किसके लिए वैलिड होगा सर? ये जो बातें होती है ना, ये बातें वैलिड होती है ऐसे सिस्टम है जहां पे गैसेस के बारे में डील कर रहे हैं, है ना। जब तक हम गैसेस स्टेट में डील कर रहे हैं वहां तक के लिए हम ये वाली बातें बोल सकते हैं कि हाँ चलो सही है, ठीक है। तो अगर if we have a system of ideal gas, मैं ऐसे इसे अच्छे से लिख देता हूं that, uh, internal if temperature increases, हाँ ऐसे लिखते हैं, if temperature increases then the internal energy increases, internal energy increases, ठीक है। टेम्परेचर बढ़ने से इंटरनल एनर्जी इंक्रीज होती है। This is valid for the system of real ideal gases, for the, मान लो कोई भी एक ऐसा सिचुएशन है जहां पे गैसेस को डील कर रहे हैं तो वहां पे बात सही है। मान लीजिए अगर आपके पास कोई सिस्टम है आइडियल गैस का तो उनके लिए ये सही है, लेकिन किसी और अदर सिस्टम की बात करें तो वहां पे ये चीज वैलिड नहीं होगी। <clears throat> But the same is not valid for other systems. जैसे कि एक एग्जांपल मैं समझाता हूं।
भाई जब भी स्टेट चेंज की बात होती है, तुम तो समझदार हो, एग्जाम्पल समझा रहा हूं मैं, समझना इसको। जब भी स्टेट चेंज की बात होती है, यानी सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्जन, लिक्विड का गैसियस स्टेट में कन्वर्जन है ना, तो भाई सॉलिड से जब हम लिक्विड में कन्वर्ट होते हैं या फिर लिक्विड से गैसियस स्टेट में कन्वर्जन करते हैं, तो उस दौरान आपको पता है टेम्परेचर जो होता है वो कांस्टेंट होता है। तो सर इनके हिसाब से, क्वेश्चन के हिसाब से अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो इंटरनल एनर्जी में कोई भी चेंज नहीं होना चाहिए, इंटरनल एनर्जी इंक्रीज नहीं होनी चाहिए। लेकिन ऐसे केस में जब आपके पास ये ये चीजें यहां नहीं चलेगी भाई, है ना, ये सब यहां नहीं चलता, ये वहां तक वैलिड है जब तक आपके पास आइडियल गैस का कोई सिस्टम आ रहा है, गैसियस स्टेट पे जब आप चल रहे हो वहां तक चलेगा। लेकिन जैसे ही आपके पास मान लीजिए यहां पे कन्वर्जन आया, आप जा रहे हो भैया सॉलिड से लिक्विड में, जब आप कन्वर्जन कर रहे हो from the solid to the liquid, तो उस टाइम पे स्टेट चेंज होता है, तो टेम्परेचर तो कांस्टेंट रहेगा, but still but still internal energy यहां पे चेंज होती है, but still the internal energy changes and the change in internal energy will be equals to m into latent heat of fusion. याद आ रहा है कुछ? हाँ, अगर मैं आइस के लिए बात करूं तो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन लिखते हो, बाकी अगर नॉर्मली लिखना है तो यहां पे लिख लीजिए, एल बोले तो लेटेंट हीट। समझ रहे हो बात को? ये गैसियस स्टेट में जब तक चलते हो ना तुम लोग, तब तक के लिए ठीक है। एक बार बोल दिया कि हाँ चलो साहब ठीक है, गैसियस स्टेट के लिए बात बोल देते हैं कि delta U is equals to N C V delta T. हाँ तो ठीक है, मैं समझता हूं गैसियस स्टेट में ये चलेगा, आइडियल गैसेस का कोई सिस्टम है उसके लिए ये बातें चलेगी, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो इंटरनल एनर्जी में भी इंक्रीज होगा। लेकिन कोई और सिस्टम आ गया मान लो साहब अपने पास, एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा प्रोसेस जहां पे स्टेट चेंज हो रहा है, सॉलिड से लिक्विड में आ रहे हो, उस दौरान टेम्परेचर तो कांस्टेंट होता है, तो कायदे से जो बात ये कह रहे हैं उसके हिसाब से तो इंटरनल एनर्जी यहां पे जीरो होनी चाहिए, बट ऐसा थोड़ी होता है, इंटरनल एनर्जी में तो चेंज होता है ना वहां पे, and the change in internal energy given by M into L, L बोले तो लेटेंट हीट। तो यहां पे जो इनका सवाल है कि should the internal energy of the system necessarily increases if the temperature increase, तो बोला no, it is not necessary that if the temperature increases the, लिख दो यहां पे statement, no it is not necessary that on increasing the temperature, that on increasing the temperature internal energy also increases.
ठीक है, ये इसका आंसर है भैया, ये इसका आंसर है। आंसर क्वेश्चन नंबर टू का आंसर ये है। पूरी बातें तो यहां पे समझा चुका हूं। गैसियस स्टेट की जब आप बात कर रहे हो ना तो वहां पे लगा लो भैया, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ऐसा सिस्टम जहां पे आइडियल गैसेस की बातें हो रही है, गैसेस की बातें हो रही है, तो लगा लो ये काम, ये चल जाएगा कि भाई टेम्परेचर बढ़ा तो इंटरनल एनर्जी भी बढ़ जाएगी। गैसेस के लिए वैलिड है ये। क्यों? क्योंकि भाई इंटरनल एनर्जी के नाम पे आता कौन है पहले तो ये समझो। अरे समझो ना यार, इंटरनल एनर्जी के नाम पे है कौन? तो सर इंटरनल एनर्जी के बारे में जब मैं बात करता हूं तो गैसेस में इंटरनल एनर्जी बोले तो potential energy plus kinetic energy of the molecules. Potential energy को भी छोड़ो, बट मैं काइनेटिक एनर्जी की बात करूं तो आपको याद होगा इसकी डिपेंडेंसी डायरेक्टली टेम्परेचर पे है। इसकी डिपेंडेंसी डायरेक्टली टेम्परेचर पे है, यानी कि जो टेम्परेचर बढ़ेगा तो इनका काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ता है उस केस में, और ये बढ़ गया तो इंटरनल एनर्जी तो बढ़नी ही है। इसीलिए मैं बोलता हूं कि सीधा इनकी जो इंटरनल एनर्जी होती है उसकी डिपेंडेंसी, उसकी जो डिपेंडेंसी है वो टेम्परेचर पे आती है डायरेक्टली, यानी टेम्परेचर बढ़ोगे तो इंटरनल एनर्जी भी बढ़ जाएगी। ये काम होता है सिर्फ गैसेस के लिए। दूसरे सब्सटेंसेस के लिए या दूसरे प्रोसेसेस के लिए अगर मैं बात करूं, जैसे सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्जन हो रहा है, वहां पे काम नहीं चलेगा, ये काम सिर्फ गैसेस के लिए चलता है। <coughs> इसलिए बोल रहे हैं कि this is valid for the system of ideal gas but not for the other systems, ठीक है। इसलिए बोला जा रहा है ये वाली बात कि this is valid for the system of ideal gas only, not for the other system. Other systems में ये वाले सिस्टम भी आते हैं भाई, सॉलिड लिक्विड हो गया, वहां क्या करोगे, वहां फैल जाता है फिर ये सब, है ना। तो चाप लो भाई, क्वेश्चन नंबर टू यहां पे समाप्त हो गया। जल्दी से नोट करो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। किया नोट? यहां पे ये सारा स्टेटमेंट लिख लेना जल्दी से, ये सारी बातें, ठीक है। और गैसेस के लिए कैसे उसकी डिपेंडेंसी आ रही है वो मैं बता चुका हूं यहां पे कि इंटरनल एनर्जी के नाम पे होता क्या है, मॉलिक्यूलर लेवल पे हम जाते हैं और वहां पे उनके काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी की बातें करते हैं। जब आप मॉलिक्यूलर लेवल पे जाते हो तो मॉलिक्यूल्स की जो काइनेटिक एनर्जी होती है उनकी डिपेंडेंसी टेम्परेचर पे है, तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, टेम्परेचर घटेगा तो काइनेटिक एनर्जी घटेगी। यानी कि डायरेक्टली इंटरनल एनर्जी की डिपेंडेंसी टेम्परेचर पे, टेम्परेचर बढ़ेगा तो इंटरनल एनर्जी इंक्रीज, टेम्परेचर घटेगा तो इंटरनल एनर्जी डिक्रीज, खत्म बात। समझ गए बात को? <clears throat> चलिए भाई, तो बढ़े आगे, क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हो चुका है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर आते हैं। क्वेश्चन थ्री कहता है कि एक सिलेंडर है containing a gas is lifted from the first floor to the second floor. एक सिलेंडर जिसमें गैस भरी हुई है, आप इसको उठा के लेके जा रहे हो फर्स्ट फ्लोर से, आप इसको सेकंड फ्लोर पे लेके गए, हाइट आपने बढ़ा दी। What is the amount of work done on the gas?
Amount of work done जो कि गैस पे किया जा रहा है वो बताना है। What is the amount of work done by the gas ये भी बताना है आपको। और सवाल ये पूछता है कि इंटरनल एनर्जी गैस की इंक्रीज होगी क्या और temperature of the gas increase होगा क्या, ये सब भी बताना पड़ेगा आपको। अच्छा, हाँ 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 हाँ, amount of work done on the gas, amount of work done by the gas, सब आपको बताना है। एक्सपेंशन होगा, हाइट बढ़ेगी, एटमॉस्फेरिक प्रेशर की बातें हैं, थोड़ा सा विचार करो, मजा आएगा इसको सॉल्व करने में। एक बार दिमाग लगा लो, फिर मैं बताता हूं कैसे सॉल्व करने से। चलिए भाई हो गया। <clears throat> चलो भाई हो गया, मैं बता दूं इसका आंसर। तो वही बात है कि अगर आप इसको सेकंड फ्लोर से, सॉरी फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर तक लेके जाते हो तो आप क्या कर रहे हो, हाइट इंक्रीज कर रहे हो भाई। यहां पे आपका ये फर्स्ट फ्लोर, यहां पे आपके ये सेकंड फ्लोर, और अगर आपने कंटेनर है भाई, कंटेनर के अंदर मान लीजिए गैस है, इसको यहां से यहां तक लेके गए है ना, तो आपने बेसिकली हाइट को इंक्रीज किया। भाई हाइट इंक्रीज करने से जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वो डिक्रीज हो जाता है। आपने क्या किया भाई, फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर तक लेके गए ऊपर, जिसके कारण हाइट इंक्रीज कर दी आपने। अब हाइट के इंक्रीज कर जाने से, हाइट के इंक्रीज कर जाने से जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वो डिक्रीज हो जाता है। यानी कि जब आप सिलेंडर को ऊपर लेके गए तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहां पे डिक्रीज हो गया। एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिक्रीज होने से ये जो गैस है इसका एक्सपेंशन होगा। जैसे लिखना, as the height increases, as the height increases atmospheric pressure decreases. Atmospheric pressure यहां पे क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, due to which gas in the cylinder in the cylinder expands. इससे क्या होगा भाई, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जैसे डिक्रीज हुआ तो जो सिलेंडर के अंदर की गैस थी वो एक्सपैंड हो गई। गैस एक्सपैंड होने से क्या होगा भाई, हाँ गैस के एक्सपेंशन से क्या होगा सर? वॉल्यूम बढ़ गया, गैस एक्सपेंशन होगा, वॉल्यूम इंक्रीज होगा। तो this is actually the work done by the gas. So the work done by the gas is given by P into delta V. भैया देखो वॉल्यूम इंक्रीज हुआ है गैस का, वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज हुआ है गैस का, तो work done by the gas होगा यहां पे, ठीक है। अगर गैस का वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है it is work done by the gas. अगर आपने गैस के वॉल्यूम को डिक्रीज कर दिया it is work done on the gas. तो this is actually the work done by the gas and it is given by P into delta V, है ना। Delta V is the change in the volume, P तो आपके पास प्रेशर आ जाता है और delta V is the change in volume, change in volume. मेरी बात समझ रहे हो? Since here the gas is doing work, here gas is doing work, work, so work done on the gas is zero. यहां पे गैस एक्सपैंड हो रही है। अगर मैं बोलता ना work done on the gas, तो उस केस में गैस कंप्रेस होती। ये कुछ ऐसा सिचुएशन है, बहुत सिंपलेस्ट फॉर्मेट में अगर आपको समझना हो तो आपने एक कंटेनर के अंदर, एक सिलेंडर के अंदर क्या किया, गैस फिल कर दी, गैस फिल कर दी आपने इसके अंदर, यहां पे लगा दिया एक piston. This is a movable piston. Movable piston मतलब ये अप्स एंड डाउन मूव कर सकता है, ऊपर नीचे मूव कर सकता है। अगर आप वर्क कर रहे हो तो आप इस पिस्टन को नीचे पुश करोगे। आप क्या करोगे, आपकी टेंडेंसी है कि आप इस पिस्टन को नीचे दबाओगे। इससे क्या होगा कि volume of the gas compress हो जाएगा भैया, इसकी वजह से गैस कंप्रेस हो जाएगी। फिर जब आप पिस्टन को ऐसे नीचे की तरफ पुश करोगे तो उसकी वजह से क्या होगी, गैस कंप्रेस होगी। So basically this is the situation when you have work done on the gas, you are working on the system. इससे क्या होगा, गैस कंप्रेस हो रही है। पिस्टन को आप पुश करोगे नीचे की तरफ, देखो भैया आपकी टेंडेंसी क्या है कि आप पिस्टन को नीचे पुश करोगे, तो बेसिकली आप वर्क डन कर रहे हो गैस के ऊपर, उसको कंप्रेस कर रहे हो। बट when it से कि it is the work done by the gas, तो work done by the gas में क्या अंतर होता है कि सर ये पिस्टन को गैस जो है ऊपर की तरफ पुश करती है, गैस क्या करेगी, पिस्टन को ऊपर की तरफ मूव करेगी। So this is the situation, work done by the gas.
अब गैस क्या कर रही है, पिस्टन को ऊपर मूव कर रही है, जिसकी वजह से I must say that the gas expand. कैसे मूव कर सकती है? गैस के पास कोई हाथ है क्या? है? अरे तुम्हारे पास तो भगवान ने हाथ दिए हैं, जोर लगा के पुश करोगे किसी को। बेचारी गैस जो है यहाँ कंटेनर के अंदर, उसके पास कोई हाथ थोड़ी है, तो क्या करेगा वो? एक्सपैंड होगा, वो अपने वॉल्यूम को इंक्रीज करेगा। वॉल्यूम को इंक्रीज करने की वजह से इस पिस्टन के ऊपर एक अपवर्ड फोर्स आएगा, ठीक है। तो this is the work done by the gas. एक होता है जो आप वर्क कर रहे हो, एक होता है जो गैस वर्क कर रही है, अंतर समझो दोनों में। एक होता है जो आप वर्क कर रहे हो, एक होता है जो गैस वर्क कर रही है। गैस जब वर्क कर रही है तो बेसिकली एक्सपैंड हो रही है उस केस में। आप जब वर्क कर रहे हो तो बेसिकली उस केस में वो कंप्रेस हो रही है। आपने जो वर्क किया, या फिर मैं बोलूं जो गैस ने वर्क किया, हम उसके लिए पॉजिटिव है भाई, हम अच्छा लगता है कि गैस वर्क करे। हमें गैस पे वर्क करना पड़ेगा तो हम उसके लिए गुस्सा होते हैं कि यार अरे हम कौन क्यों मेहनत करें, हम क्यों इस पिस्टन को पुश करें नीचे की तरफ, हम क्यों इस पिस्टन को पुश करें, हमारा काम थोड़ी है। तो गैस जो इस कंटेनर के अंदर है वो करे काम। तो अगर ये गैस वर्क करती है तो हमें बहुत अच्छा लगता है, सिस्टम काम करे तो हम खुश है इस चीज में, पॉजिटिव लेते हैं। ऑन the gas अगर हमें सिस्टम पे काम करना पड़ जाए तो हमें नाराजगी है, नेगेटिव लेते हैं इस केस में। ये बताया मैंने तुम्हें, है ना, ये सारी बातें पता होगी तुम लोगों को। नहीं पता, जिसको नहीं पता भैया छापने वाली बातें हैं, जिसको पता है बहुत अच्छी बात है। चलो आगे बढ़ते हैं। यहां पे भी यही हुआ, जैसे ही आप इस सिलेंडर को फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर पे लेके गए, अच्छा ये बात ध्यान रखिएगा कि जैसे जैसे आप हाइट पे जाते जाओगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिक्रीज होता जाएगा। जैसे जैसे आप हाइट पे जाते जाओगे एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिक्रीज होता जाएगा। तो जैसे आप फर्स्ट फ्लोर से सेकंड फ्लोर पे गए एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिक्रीज हो गया। अच्छा एक बात बताओ, अभी तक इसके ऊपर लग रहा था एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जिसकी वजह से कंप्रेस थी ये। अब जैसे आप ऊपर जा रहे हो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो रहा है, अब ये गैस आजाद है, बोला भैया अब अपने ऊपर कोई एटमॉस्फेरिक प्रेशर नहीं है। तो जैसे जैसे हाइट बढ़ती है एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिक्रीज हो जाता है। अब जब एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिक्रीज होता है तो गैस जो सिलेंडर के अंदर है वो शेर बन जाती है, बोलता है अरे अब कौन है हमें दबाने वाला, जो हमें दबाता था वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर तो अब डिक्रीज होने लगा है, तो अब कौन रोकेगा हमें। तो ये जो गैस सिलेंडर के अंदर है वो एक्सपैंड होती है। अब जब ये गैस एक्सपैंड हो रही है तो बेसिकली यहां पे मैंने क्या बोला आपसे, एक्सपैंड हो रही है मतलब this is the work done by the gas. अगर ये एक्सपैंड हो रही है तो मैं कहता हूं this is the work done by the gas, gas काम कर रही है इस पे। तो भैया इस केस में वो फॉर्मूला जो बनता है work done by the gas का, वो बनता है P इंटू डेल्टा वी, ठीक है। P बोले तो प्रेशर, डेल्टा वी बोले तो चेंज इन वॉल्यूम। अब क्योंकि जो वर्क डन है वो गैस कर रही है तो हम गैस पे कोई वर्क नहीं कर रहे। So work done on the gas is zero, work done by the gas is P into delta V. इनका सवाल क्या था, what is the amount of work done on the gas? Amount of work done on the gas zero, amount of work done by the gas कितना, P इंटू डेल्टा वी। अब वो कुछ भी हो सकता है, न्यूमेरिकल वैल्यू दी नहीं उन्होंने, क्या करें।
अगला सवाल है कि internal energy of the gas increase होगी क्या, temperature of the gas increase होगा क्या? तो भाई ये तब तक नहीं बता सकते जब तक कि मुझे ये नहीं पता चलता कि जो सिलेंडर है ये किस मटेरियल का, क्या ये डायाथर्मिक मटेरियल का है कि नहीं है। अगर ये डायाथर्मिक मटेरियल का होगा तो सराउंडिंग के साथ टेम्परेचर मिक्स कर, मैच करा देगा। फिर ये मैटर करता है ना बहुत ज्यादा कि भैया ये जो मटेरियल है वो कौन सा है, क्या डायाथर्मिक मटेरियल तो नहीं है कहीं, पता चले अगर वो डायाथर्मिक मटेरियल है तो सराउंडिंग के साथ वो टेम्परेचर को मैच कर रहा हो उस केस में, फिर इक्विलिब्रियम ला दे, क्या पता, <laughs> है ना। तो इंटरनल एनर्जी की बातें और टेम्परेचर की बातें मैं सिर्फ तभी बोल सकता हूं जब मुझे मटेरियल ऑफ द सिलेंडर पता हो। तो we can not say anything about the internal energy and the temperature of the gas until unless we don't have the idea of the material of the cylinder. ठीक है, तो अगर आप चाहो तो अपनी भाषा में इसको लिख लेना कि भाई हम तब तक नहीं बता सकते जब तक कि हमें सिलेंडर के मटेरियल का पता ना चल जाए। बाकी का सवाल ये कंप्लीट हो चुका है, इसको जल्दी से नोट कर लीजिए। छाप लिया सभी ने ये पार्ट? चलिए भाई बहुत बढ़िया। अच्छा ये कर लोगे ना कि change in internal energy and temperature of the gas, है ना, हम तब तक नहीं डिफाइन करेंगे जब तक कि हमें ये ना पता चल जाए कि सिलेंडर का मटेरियल कैसा है, क्या वो कंडक्टिंग है, क्या वो इंसुलेटिंग है। तो यहां पे ये लिखना <clears throat> that change in internal energy and the temperature of gas depends on the nature of the material of the gas. ठीक है, ये है इसका आंसर। तो फाइनल वाले का आंसर ये है। ओके, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अब अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है हमसे, a force F is applied on a block. भैया एक ब्लॉक के ऊपर एक फोर्स F लगा दिया जिसका मास m था। ब्लॉक जो है डिस्प्लेस करता है through a distance d in the direction of the force. What is the work done by the force on the block? और दूसरी सवाल पूछा है कि यहां से क्या इंटरनल एनर्जी चेंज होगा बिकॉज ऑफ दिस वर्क। तो इस वर्क की वजह से क्या इंटरनल एनर्जी चेंज होगा, ये आपको सोचना है, ये आपको विचार करना है। तो चलिए भाई <clears throat> हम आपको थोड़ा बहुत हिंट दे देते हैं, डायग्राम बना के दे देते हैं। यहां पे एक डब्बा है, इस डब्बे का मास कैपिटल एम इन्होंने बोला है। डब्बे के ऊपर आपने लगाया फोर्स एफ, जिसकी वजह से डब्बे ने करा डिस्प्लेसमेंट डी और वो पहुंच गया यहां पे। This is the initial position, This is the final position. तो वो आपसे वर्क डन, अरे यार पता नहीं क्या ही पूछ लिया ये। तो वो बोल रहा है कि what is the work done by the force on the block. और दूसरा सवाल ये कहता है कि क्या ये जो वर्क डन है, क्या ये जो वर्क किया उसकी वजह से बॉक्स के इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज आ सकता है क्या? तो चलिए भाई विचार करेंगे सभी लोग, जल्दी से ट्राई करो, फिर मैं बताता हूं कैसे करना है। हो गया, बता दें अब हम लोग आपको। चलिए इस केस में मैं अगर वर्क डन की बात करता हूं तो वर्क डन तो तुम्हें पता ही है, it will be nothing but force into displacement, और यहां पे कॉस थीटा भी आता है, है ना। वैसे अगर इज्जत के साथ फॉर्मूला लिखा जाए तो it will be F S cos theta, या चलो एफ डी कॉस थीटा लिख देता हूं मैं। यहां पे साहब थीटा जो है वो जीरो डिग्री हो जाएगा बिकॉज डिस्प्लेसमेंट भी इसी डायरेक्शन में, फोर्स भी इसी डायरेक्शन में, तो वर्क डन का फॉर्मूला हो जाएगा F into D. Work done का जो फॉर्मूला हो जाएगा वो हो जाएगा एफ इंटू डी, ठीक है। अब वो पूछ रहे हैं क्या ये वर्क डन इंटरनल एनर्जी को चेंज कर सकता है? तो भाई उसके लिए आपको पहले इंटरनल एनर्जी का नॉलेज होना चाहिए। आपने पहले ही बोल दिया था कि internal energy is the sum of, of kinetic energy and potential energy of the molecule. Molecules की जो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी उसका सम होता है इंटरनल एनर्जी, और it includes only the energy associated with the motion of the molecules, है ना। So it includes the energy associated with the, भाई मॉलिक्यूल्स के मोशन से, with the motion of molecules, molecule के मोशन से जो एनर्जी है ना सिर्फ वही कंसीडरेबल है। मॉलिक्यूल के मोशन से जो चीज एनर्जी एसोसिएटेड है वही आती है इंटरनल एनर्जी में, बाकी ये सब नहीं आते। ये सब तुम सोचो कि यहां नहीं। जब बात होती है यहां पे ब्लॉक की, <clears throat> तो ब्लॉक का जो मोशन हुआ, ब्लॉक का जो मोशन हुआ उसमें पूरा सिस्टम एक साथ चला है। ब्लॉक के मोशन के दौरान पूरा system, whole system moves together, system moves together. डब्बे के मोशन के दौरान पूरा सिस्टम साथ में चला है, जिसकी वजह से No effect, which has no effect on the molecular motion, जिसका मॉलिक्यूलर मोशन पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, जब यहां पे डब्बे के मोशन की बात कर रहे थे तो पूरा एक सिस्टम चला एक साथ, जिसकी वजह से सारे मॉलिक्यूल एक साथ बढ़े आगे। जब यहां पे सब एक साथ चलते हैं जिसकी वजह से मॉलिक्यूलर मोशन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस चीज से, और जब साहब इस चीज से मॉलिक्यूलर मोशन पे कोई फर्क नहीं पड़ा तो उसकी इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आएगा। Therefore there will be no effect, there is will be no change in the internal energy because of this work. So there will be no will be no change in internal energy because of this work, because of this work. तो इस वर्क की वजह से इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आएगा। ठीक है, तो ले भैया, ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर समाप्त हो गया है। छाप लो जल्दी से, नोट करो जल्दी से। <clears throat> हो गया नोट किया सभी ने नोट? यहां पे आओ, <clears throat> वो सारी बातें लिखनी है आपको। ठीक है, बढ़े आगे। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, आओ जरा देखते हैं। The outer surface of a cylinder containing a gas, भैया गैस कंटेनिंग सिलेंडर है हमारे पास, सिलेंडर के अंदर गैस भरी हुई है। इसके आउटर सरफेस को हम कंटिन्यूअसली विगरसली हम क्या कर रहे हैं, रब कर रहे हैं बाय अ पॉलिशिंग मशीन। एक सिलेंडर ले लिया हमने जिसके अंदर गैस भरी हुई है और इस सिलेंडर के बाहर वाले सरफेस को कंटिन्यूअसली विगरसली बहुत जोर जोर से हम इसको क्या कर रहे हैं, रब कर रहे हैं by a polishing machine. The cylinder and it gas becomes warm, जिसकी वजह से ये सिलेंडर और इसके अंदर ये जो गैस है वो गर्म हो गई है। तो यहां पे is the energy transfer to the gas heat और वर्क। तो ये जो एनर्जी आपने ट्रांसफर करी है गैस को, ये हीट है या फिर वर्क है, ये आपको बताना है। भाई वर्क करके भी तो आप एनर्जी को सप्लाई कर सकते हो। अगर आप किसी डब्बे को उठा के ऊपर रख दोगे तो आपने डब्बे पे वर्क किया, एंड बाय दिस वर्क आपने इस डब्बे को पोटेंशियल एनर्जी दी जो कि एमजीएच के बराबर होती है। अरे हाँ, एक डब्बा नीचे से उठाया और ये ले जाके ऊपर रख दिया, मैंने तो वर्क किया लेकिन मेरे वर्क करने की वजह से डब्बे को पोटेंशियल एनर्जी मिली। तो वो यही पूछ रहा है कि यहां पे जो एनर्जी ट्रांसफर है वो क्या हीट है या फिर वो वर्क है, तो ये आपको बताना। अच्छा सवाल है, मजा आएगा इसमें। सोचो जरा, विचार करो।
हाँ सोच लिया। चलिए भाई, अगर आप किसी भी चीज को कॉन्टिन्यूसली रब करते हो तो बेसिकली वहां पे फ्रिक्शन होता है, ठीक है। क्या यहां पे कोई गैस एक्सपैंड हुई है? नहीं सर। वॉल्यूम कांस्टेंट है अभी भी? हाँ सर। कुछ और फर्क दिखाया? नहीं सर। तो बेसिकली अगर आप वर्क डन की बात करते हैं तो उससे तो बेसिकली एक्सपेंशन भी हो सकता था, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं। अब मैं ये कहता हूं due to continuous, due to vigorously rubbing, sorry भाई, अगर आप रगड़ते हो दो चीजों को तो वो गर्म हो जाती है, अपने हाथ रगड़ो गर्म हो जाते हैं हाथ, क्यों? फ्रिक्शन की वजह से। अगर आप अपने हाथों को रगड़ोगे तो फ्रिक्शन प्रोड्यूस होगा यहां पे, एंड ये फ्रिक्शन क्या करता है? हीट का ट्रांसफर करता है, हीट प्रोवाइड कराता है। तो यहां पे भी यही लिखोगे कि अगर आप इनको रब करते हो तो work done on the cylinder को जीरो हो जाएगा, work done on the cylinder zero हो जाएगा, और ये फ्रिक्शन की वजह से। स्टेटमेंट क्या लिखो इसका यार, हाँ लो भाई ये सही है। तो वो पूछ रहा है कि जो एनर्जी ट्रांसफर करी है गैस को वो क्या है, हीट है या वर्क है? तो यहां पे इसका आंसर आप बोलोगे the energy transferred is a heat, the energy transferred is a heat produced by due to the friction, produced due to the friction by vigorous rubbing. ये लो, ये आंसर काफी है इसका। प्रॉपर स्टेटमेंट। देखो यार, थ्योरेटिकल सवाल है तो थ्योरेटिकल सवालों के थ्योरेटिकल जवाब होते हैं, तो एक स्टेटमेंट बनाना पड़ता है, तो स्टेटमेंट में कभी कभी दिमाग ना चले। बाकी तुम छाप लो जल्दी से, कंप्लीट हो चुका है यहां पे, ठीक है, हो गया।
तो हीट क्यों जनरेट हुई? फ्रिक्शन की वजह से, जो ट्रांसफर की गई किसको? सिलेंडर को और गैस को, जिसकी वजह से वो गर्म हो गए, उनका टेम्परेचर बढ़ गया, वार्म हो गए वो, है ना। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर फाइव समाप्त हो चुका है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर आते हैं। क्वेश्चन सिक्स कहता है when we rub our hands they become warm. लो भैया सवाल ही आ गया, अभी मैं एग्जांपल दे रहा था कि जब आप अपने हाथों को रगड़ते हो तो वो गर्म हो जाते हैं। Have we supplied heat to the hand? तो क्या हमने हाथों को हीट सप्लाई करी है? क्या तुम आग के सामने ऐसे खड़े थे क्या? सर यहां पे कहीं कोई आग नहीं लगी हुई, कुछ भी नहीं है, फिर भी मैं अपने हाथों को रगड़ूंगा तो मेरे हाथ गर्म हो जाते हैं। तो भाई हीट कहां से आई फिर इस केस में? अगर ये हीट है तो हीट आई कहां से है? तो सर ये विचार करने वाली बात है। अब कैसे करोगे इसमें? तो सेम कॉन्सेप्ट जो पिछले क्वेश्चन में लगा था, सेम कॉन्सेप्ट यहां पे आएगा कि sir due to the rubbing, है ना, यहां पे फ्रिक्शन होगा and because of this friction heat produce होगी which is transfer to the hand. समझ लो बात को? क्या आंसर बोलोगे इसका? स्टेटमेंट लिखवा देता हूं मैं। स्टेटमेंट कैसे लिखोगे? That when we rub our hands, when we rub our hands the friction is produced. ठीक है, when we rub, मैं लिख ही देता हूं, when we, जल्दी से लिख देता हूं, when we rub our hands friction is produced, या फिर जस्ट लिख देता हूं due to friction heat is produced which is transferred. तो ये हीट कहां से आ रही है भाई? फ्रिक्शन की वजह से हीट आ रही है। लिख लो जल्दी से, ठीक है। तो ये फ्रिक्शन की वजह से ही ऐसा हो रहा है कि हीट प्रोड्यूस हो रही है और यही चीज हमारे हाथों को सप्लाई भी हो रही है, बाहर से कोई हीट का सप्लाई नहीं हो रहा, ठीक है भाई। ऐसा तो नहीं ना यहां से कोई मोमबत्ती लेके बैठा है या यहां से कोई आग जला के बैठा है, नहीं ना, हाथ रगड़े, फ्रिक्शन की वजह से हीट प्रोड्यूस हुई और यही तो हमारे हाथों को गर्म फील करवा रही है, ये हीट तो सप्लाई हुई हमारे हाथों को। समझ रहे हो बात को? बहुत टफ है <laughs> नहीं ना, सिंपल है, छाप लिया। चलो ओके, आगे बढ़ते हैं भाई। अगला सवाल question number seven, a close bottle contains some liquid. भाई एक क्लोज बॉटल है, उसके अंदर कुछ लिक्विड है, आप इसको शेक करो बहुत जोर जोर से, उससे क्या होगा, if it is shaken vigorously for the five minutes it is found that the temperature of the liquid is increased. भाई हमारे पास है बॉटल, बॉटल मैं लेके लेके आता हूं, एक मिनट रुको।
सपोज मेरे पास बॉटल है और इस बॉटल में आप देख रहे हो थोड़ा सा लिक्विड है, है ना, इस बॉटल के अंदर थोड़ा सा लिक्विड है। अब मैं कंटिन्यूअसली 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 इसको पांच मिनट तक ऐसे शेक करता रहूंगा। इन दैट केस क्या होगा कि जो टेम्परेचर है वो लिक्विड का वो इंक्रीज हो जाता है। तो जब मैं इस बॉटल को कंटिन्यूअसली ऐसे शेक कर रहा हूं, इन दैट केस क्या हो रहा है कि इसका जो लिक्विड है उसका टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। तो सवाल यह है कि क्या हीट का ट्रांसफर किया गया है कि लिक्विड को, है क्या हीट का ट्रांसफर किया गया है कि लिक्विड को, या फिर वर्क किया गया है लिक्विड पे। Neglect the expansion of the heating, heating की वजह से जो एक्सपेंशन होता है उसको नेग्लेक्ट कर दीजिए। सवाल यह है कि ये जो टेम्परेचर बढ़ रहा है तो क्या हीट का ट्रांसफर किया गया है या फिर वर्क किया गया है लिक्विड के ऊपर। तो जब आप इस बॉटल को विगरसली शेक करते हो तो उस दौरान क्या हीट का ट्रांसफर किया गया या फिर उसके ऊपर वर्क किया गया जिससे कि उसके लिक्विड का टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। विचार करो, बताओ भाई क्या आंसर बनेगा। <clears throat> भाई ये साफ नजर आ रहा है सर, हीट कहां से ट्रांसफर कर दी। When you are vigorously shaking this bottle, so when we vigorously shaking the bottle, we are doing work on it, जिसकी वजह से इंक्रीजेस। लो भैया ये इसका आंसर है, समाप्त हो गई कहानी इसकी। तो आप जब कंटिन्यूअसली विगरसली बॉटल को शेक करते हो तो उस केस में work is done on the liquid due to which the temperature of the liquid increases, जिसकी वजह से लिक्विड का जो टेम्परेचर होता है ना साहब, लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो यही है सवाल, क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा समाप्त हो चुका है। थ्योरेटिकल वाले पार्ट है भाई, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस चीज का। छापो जल्दी से। <clears throat> हो गया, नोट कर लिया। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कहता है the final volume of the system is equal to the initial volume किसी सर्टेन प्रोसेस में। कोई भी सर्टेन प्रोसेस हो सकता है, वो isobaric, isochoric, whatever the process is. तो कोई भी सर्टेन प्रोसेस आपने ले लिया, उसमें इनिशियल वॉल्यूम बराबर कर दिया फाइनल वॉल्यूम के, तो is the work done by the system necessarily zero और is it necessarily non zero? तो ये पूछ रहा है कि सिस्टम के थ्रू जो वर्क डन है, work done by the system है, वो क्या कंपलसरी है जीरो होगा या फिर कंपलसरी नॉन जीरो होगा?
हम्म, वो बताना है क्या वो कंपलसरी है कि जीरो हो या कंपलसरी है कि नॉन जीरो हो। नेसेसरीली मतलब जरूरी है वो जीरो हो या नॉन जीरो हो। हम्म, सोचा कुछ? बोलते हैं कि भैया इनिशियल वॉल्यूम को और फाइनल वॉल्यूम को बराबर कर दें तो वर्क डन उस केस में जीरो ही होगा या फिर नॉन जीरो ही होगा। तुम बताओ क्या होगा। सवाल यही पूछा उसने कि अगर इनिशियल वॉल्यूम बराबर हो जाए फाइनल वॉल्यूम के तो क्या कंफर्म है कि हमेशा work done by the system zero होगा या फिर कंफर्मेशन है कि हमेशा work done by the system non zero होगा, ये आपको बताना है। तो भैया इट इज नीदर, मैं बताता हूं ना अभी आपको, ना तो वो नेसेसरीली जीरो होगा ना ही नेसेसरीली नॉन जीरो होगा। क्या मतलब सब? अरे भैया वो पहले आपसे बोल रहा है कि अगर यहां पे कोई भी सर्टेन प्रोसेस में इनिशियल वॉल्यूम बराबर फाइनल वॉल्यूम है तो वो compulsory work done by the system zero होगा या फिर compulsory work done by the system non zero होगा, ये बताना है। तो हमने बोला देखो कंपलसरी वाली बातें नहीं है इसमें, जीरो हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। उसने ये पूछा है क्या वो कंपलसरी जीरो होगा या कंपलसरी नॉन जीरो होगा। हमने बोला देखो भाई पहली चीज तो नेसेसरली शब्द जो है ना ये बहुत गलत लगा दिया, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। कैसे मतलब, मान लो मैं कोई प्रोसेस लेता हूं, पहली बात तो मैं जानता हूं कि work done by the system जो होता है, work done by the system जो होता है वो होता है P इंटू डेल्टा वी। मान लीजिए मैं कोई एक ऐसा प्रोसेस लेता हूं जिसमें कि प्रेशर कांस्टेंट है, लेट P बोले तो pressure is equals to constant. मैंने एक ऐसा प्रोसेस लिया जिसमें प्रेशर जो होगा वो साहब कांस्टेंट हो जाएगा। अब प्रेशर कांस्टेंट होता है, ऐसा कौन सा प्रोसेस है? आइसोबारिक। तो आपने बात करी आइसोबारिक प्रोसेस की, ठीक है। आइसोबारिक प्रोसेस में प्रेशर कांस्टेंट होता है, तो वर्क डन जो बनेगा आइसोबारिक प्रोसेस में वो बनेगा P इंटू डेल्टा वी। अब इन्होंने बोला है कि अगर इनिशियल वॉल्यूम बराबर फाइनल वॉल्यूम हो जाए तो इस केस में डेल्टा वी तो साहब जीरो हो जाएगा ना। फिर भले वो आइसोबारिक प्रोसेस हो तो उस केस में वर्क डन तो जीरो ही होगा, तो उस केस में वर्क डन तो जीरो ही होगा। तो सर नेसेसरीली जीरो होना चाहिए था ना, आपने ये क्यों लिख दिया कि नेसेसरीली जीरो भी नहीं होगा नॉन जीरो भी नहीं होगा? देखो भाई यहां पे भले आपको जीरो मिल रहा है। अब मैं एक और प्रोसेस बताता हूं, वो होता है साइक्लिक प्रोसेस, ठीक है। अब अगला जो प्रोसेस आएगा वो होता है साइक्लिक प्रोसेस। यहां मैंने आपको आइसोबारिक प्रोसेस पे बता दिया जहां पे प्रेशर कांस्टेंट था, और उसमें भी बोला कि अगर इनिशियल वॉल्यूम बराबर फाइनल वॉल्यूम हो जाए, यानी कि चेंज इन वॉल्यूम जीरो हो जाए, तो वर्क डन जो है वो जीरो होगा, ठीक है। वो आपसे पूछ रहा था कि क्या कंपलसरी है, नेसेसरी, जरूरी है कि वो जीरो ही होगा, और या जरूरी है कि वो नॉन जीरो ही होगा। हमने बोला कोई जरूरी नहीं है, जीरो हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। कब हो सकता है सर? जब इनिशियल वॉल्यूम बराबर फाइनल वॉल्यूम था तो जीरो हो रहा है, पहला सिचुएशन। अब अगले पे मैं आता हूं, in a cyclic process, in a cyclic process. भैया साइक्लिक प्रोसेस की मैं बात करूं तो भाई अगर आपको याद हो तो कुछ कर्व बनाते थे हम पीवी वाले, हैं, याद आ रहा है? कुछ ऐसे प्रोसेस होते थे, साइक्लिक प्रोसेस है भैया, यहां से शुरू करें और यहीं पे खत्म करें, है साइक्लिक प्रोसेस? बिल्कुल साहब साइक्लिक प्रोसेस है ये, it is a cyclic process भैया ना, ये एक साइक्लिक प्रोसेस है, इसमें इनिशियल और फाइनल बराबर होगा, यानी कि जो आपका इनिशियल वॉल्यूम था वही आपका क्या फाइनल वॉल्यूम हो रहा है, आप देख सकते हो यहां पे, इधर आइए, इनिशियल वॉल्यूम बराबर फाइनल वॉल्यूम हो रहा है, ठीक है। इस साइक्लिक प्रोसेस में वर्क डन जो होता है वो होता है एरिया अंडर पीवी कर्व, जो कि नॉट जीरो आए भाई। यहां पे ये साइक्लिक प्रोसेस में वर्क डन जो होता है एरिया अंडर पीवी कर्व आता है, जो कि नॉन जीरो है। तो यहां पे work done is not zero even if initial volume and final volume are same. मतलब वर्क डन पहला सिचुएशन बताया जहां पे इनिशियल वॉल्यूम और फाइनल वॉल्यूम पे वर्क डन जीरो हो रहा है। अब मैं दूसरा सिचुएशन बता रहा हूं जहां पे इनिशियल वॉल्यूम फाइनल वॉल्यूम बराबर होने पे भी वर्क डन जीरो नहीं हो रहा है। तो वो आपसे यही पूछ रहा है कि भैया अगर इनिशियल वॉल्यूम और फाइनल वॉल्यूम बराबर होंगे तो क्या वर्क डन नेसेसरीली जीरो होगा या फिर work done necessarily non zero होगा। हमने बोला भैया वर्क डन जीरो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है। इसलिए जो स्टेटमेंट लिखना है, it is neither necessarily zero nor necessarily non zero. तो ये नेसेसरीली जो शब्द है ना ये गलत हो गया बस, ठीक है। वो जीरो भी हो सकता है, नॉन जीरो भी हो सकता है। जीरो कब है ये मैंने बता दिया, नॉन जीरो कब है वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये है कहानी हमारी क्वेश्चन नंबर 8 की। मेरी बात समझ रहे होंगे शायद आप लोग, ठीक है। आइसोकोरिक प्रोसेस मत ले लेना, आइसोकोरिक में तो ऑलरेडी कांस्टेंट वॉल्यूम की बातें होती है, वहां भी जीरो ही दिखेगा, ठीक है। तो आप आइसोकोरिक प्रोसेस की बात कर लीजिए, आप आइसोबारिक प्रोसेस की बात कर लीजिए, यहां पे सब जगह आपको वर्क डन जीरो ही मिलने वाला है, डेल्टा वी जीरो हो जाता है क्योंकि, ठीक है। हाँ हाँ छाप लो जल्दी से इसको, फिर हम आगे बढ़ते हैं, जल्दी से नोट करेंगे सभी लोग।
किया नोट सभी ने? इधर आओ भैया, साइक्लिक प्रोसेस में ऐसा नहीं होता। अच्छा, इस साइक्लिक प्रोसेस में ये पाथ डिपेंडेंट होता है, इसलिए वो नहीं आती। लेकिन वहीं अगर मैं इंटरनल एनर्जी की बात करूं, इंटरनल एनर्जी जीरो होती है साइक्लिक प्रोसेस में। क्यों? क्योंकि sir it depends on the, it depends on the initial and the final point, and final point, ठीक है। तो ये इनिशियल और फाइनल पॉइंट पे डिपेंड करता है, इसलिए यहाँ पे ई जीरो हो जाता है। बट ऐसा वर्क डन के साथ नहीं है, उसको इन चीजों से मतलब नहीं होता। इट डिपेंड्स ऑन कि भैया क्या रास्ता चूज करते हुए आप जा रहे हो, ठीक है। तो किसी भी साइक्लिक प्रोसेस में वर्क डन जीरो नहीं होता, बट इंटरनल एनर्जी जीरो होता है। इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, आगे चल के बहुत काम आएगी अपनी, ठीक है। कहानी छापने वाली है, जल्दी से नोट करो। हो गया? चलिए भाई सब बहुत बढ़िया, ये सारी बातें हटा देते हैं, इसको भी हटा देते हैं और अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। तो मित्रों क्वेश्चन नंबर नाइन हमसे कहता है can work be done by the system without changing its volume? Can work be done by the system? भैया एक सिस्टम वर्क कर रहा है without changing the volume, possible है? पॉसिबल है क्या कि सिस्टम काम करे वो भी बिना वॉल्यूम चेंज के? Is it possible? Sir work done by the system is equals to, नाराज हो गया क्या मेरा बोर्ड मुझसे? Work done by the system होता है P into delta V। Work done by the system होता है P into delta V। Now without changing the volume, मतलब विदाउट चेंजिंग द वॉल्यूम, ये क्या हो गया? हम्म, विदाउट चेंजिंग वॉल्यूम यानी कि delta V equals to zero. अरे सर हो ही नहीं सकता, नहीं हो सकता सर, ऐसा वर्क डन सिस्टम नहीं कर सकते जिसमें वॉल्यूम चेंज ना हो। अगर तुम भी ये विचार लेके रखते हो तो भाई तुम गलत हो। हाँ, अगर तुम्हारे मन में भी ये ख्याल आता है तो तुम गलत हो। अभी पिछले क्वेश्चन में क्या बोले हम कि भैया ऐसे केस में वर्क डन जीरो हो भी सकता है और वर्क डन जीरो नहीं भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि कौन सा प्रोसेस है। वॉल्यूम को चेंज किए बिना सिस्टम वर्क कर सकता है, डिपेंड्स ऑन की प्रोसेस कौन सा है भाई। जैसे कि मैंने लास्ट टाइम पे आइसोबारिक प्रोसेस के लिए बात करी थी, तो आइसोबारिक प्रोसेस में तो वर्क डन जीरो आ रहा था, है ना। तो आइसोबारिक प्रोसेस में साहब वर्क डन आ रहा था P इंटू डेल्टा वी, तो यहां पे तो वर्क डन जीरो हो रहा था। लेकिन वही अगर मैं बात कर रहा था साइक्लिक प्रोसेस की, तो भैया साइक्लिक प्रोसेस के लिए ऐसी बातें वैलिड नहीं थी। साइक्लिक प्रोसेस के लिए हमने बोला यार देखो ऐसा कुछ भी नहीं है, वर्क डन जीरो हो नहीं होता, हाँ डेल्टा यू इस केस में जीरो हो जाता है। तो सर साइक्लिक प्रोसेस में हो क्या रहा है बेसिकली है, तो देखो यार साइक्लिक प्रोसेस में होता क्या है कि <clears throat> इनिशियल वॉल्यूम फाइनल वॉल्यूम बराबर होते हैं। मैं, मैं दिखा देता हूं यहाँ पे फिर से आपको। साइक्लिक प्रोसेस में होता क्या है, इनिशियल वॉल्यूम फाइनल वॉल्यूम बराबर है, लेकिन ये वर्क डन जो होता है उसको इस बात से फर्क नहीं पड़ता। साइक्लिक प्रोसेस में वर्क डन को इस बात से कोई लेना देना नहीं है, वहां पे तो सीधा डेल्टा यू जीरो होता है। और साइक्लिक प्रोसेस में according to the first law, first law of thermodynamics, भैया according to the first law of thermodynamics delta Q is equals to delta W plus delta U होता है। अगर ये एक साइक्लिक प्रोसेस है तो डेल्टा यू हो जाएगी जीरो, यानी कि जो भी हीट ऐड करोगे उससे सिर्फ वर्क होगा, जो भी हीट ऐड करोगे उससे सिर्फ वर्क होगा। ये कहानी हमारी साइक्लिक प्रोसेस में आती है, ठीक है। तो इसका सवाल यह है कि क्या ये पॉसिबल है, can a work be done by the system without changing its volume? Yes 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 yes, can be done by the system, work can be done by the system by change without changing its volume, changing its volume. ये वाली बातें लिख लेना आप लोग, ये आपके लिए काम की होगी, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 9 समाप्त हो गया है, जल्दी से नोट करेंगे सभी लोग, फिर हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की ओर। हो गया भाई, छाप लिया सभी ने, चलिए भाई बहुत समझदार हो तुम लोग। तो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 10 कहता है एक आइडियल गैस को पंप कर रहे हैं एक रिजिड कंटेनर में। Okay, having the diathermic wall so that the temperature remains constant. In a certain time interval, the pressure in the container is doubled. Is the internal energy of the content of the container also doubled in the interval? Okay, चलिए भाई, अब सवाल बहुत ही प्यारा बोला है क्या कि एक कंटेनर है, एक रिजिड कंटेनर उन्होंने ले रखा है जिसके डायाथर्मिक वॉल्स है, ठीक है। So now we have the container having the diathermic walls और इसके अंदर कॉन्टिन्यूसली ये मैंने एक कंटेनर बना दिया, ठीक है। डायाथर्मिक वॉल्स बढ़िया सुखदमय जीवन जी रहे हैं यहाँ पे, बढ़िया। अब टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा इसके वजह से, टेम्परेचर कांस्टेंट रहने से इंटरनल एनर्जी तो कांस्टेंट होनी चाहिए थी ना भाई। डायथर्मिक वॉल्स होने की वजह से एक फायदा मिलता है कि टेम्परेचर जो है वो कांस्टेंट हो जाएगा, और आप जानते हो टेम्परेचर अगर कांस्टेंट होता है तो इंटरनल एनर्जी भी कांस्टेंट होती है, होती है।
अब क्या कर रहे हो आप इसमें, in a certain time interval the pressure in the container is doubled. इससे पहले आप क्या कर रहे थे, आइडियल गैस को पंप इनटू कर रहे हो, यानी कॉन्टिन्यूसली आप इसमें गैस की सप्लाई कर रहे हो। यहां से मैं एक कंटेनर पे ये थोड़ा सा वैक्यूम वाली जगह बना देता हूं, यहां से कॉन्टिन्यूसली आप गैस को पंप कर रहे हो, ठीक है, कॉन्टिन्यूसली गैस यहां पे पंप्ड इन की जा रही है। अब यहां पे कुछ समय के बाद प्रेशर को डबल कर दिया, कुछ समय के बाद प्रेशर को आपने डबल कर दिया, तो प्रेशर को डबल करने से क्या इंटरनल एनर्जी में कोई फर्क पड़ेगा क्या? क्या वो इंटरनल एनर्जी भी डबल हो जाएगी? है तो ये विचार करना है आपको। करो भाई विचार करो, सोचो क्या बात बन सकती है इसमें। प्रेशर को डबल कर दिया हम लोगों ने, गैस को कॉन्टिन्यूसली पंप इन किए जा रहे हैं, डायाथर्मिक वॉल्स है जिससे टेम्परेचर कांस्टेंट रहे, वॉल्यूम ऑफ द कंटेनर कभी नहीं बदलता, कंटेनर का, अरे गैस का वॉल्यूम कंटेनर के वॉल्यूम के बराबर ही लेते हैं हम लोग, है ना, याद है नहीं बात तो तुम्हें, लगभग वही रहता है। अच्छा सर जी, मुझे क्या लगता है कि आप कॉन्टिन्यूसली गैस को पंप इन करे जा रहे हो। अब आप कॉन्टिन्यूसली गैस को पंप इन किए जा रहे हो और कुछ समय के बाद इसका प्रेशर जो है वो डबल्ड हो गया है, ठीक है, in a certain time interval the pressure in the container is doubled, वो हुआ है, ठीक है। Now since gas is continuously pumped in pumped in, so the number of moles increases continuously. हाँ, ये बात सही बोली कि नंबर ऑफ मोल कॉन्टिन्यूसली क्या हो जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे। गैस को कॉन्टिन्यूसली पंप करने से जितने टाइम आपने गैस पंप करी है उतने टाइम में नंबर ऑफ मोल्स इंक्रीज होते रहेंगे। अब सीधी सी बात है भैया, आइडियल गैस के लिए PV is equals to nRT वाली कंडीशन लगा लेते हैं, बाकी सारी चीजें कांस्टेंट करके P की डिपेंडेंसी N पे दिखा दो भैया। P की डिपेंडेंसी N पे दिखा देता हूं, जिसकी वजह से मैं बोलता हूं कि अगर प्रेशर को डबल किया है, इफ प्रेशर इज डबल्ड, तो मैं कहता हूं number of moles, number of moles also get doubled, get doubled.
यानी कि नंबर ऑफ मोल्स फाइनल वाले जो है that will be 2 times of N initial. भाई अगर प्रेशर डबल हो गया है तो नंबर ऑफ मोल्स भी बढ़ जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। अब नंबर ऑफ मोल्स डबल हुए हैं तो इससे इंटरनल एनर्जी पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? तो साहब आप भी समझते हो, हम भी समझते हैं कि इंटरनल एनर्जी के फॉर्मूले में आप N C V delta T लिखते हो। यहां पे इस पे तो कोई फर्क नहीं पड़ता इस टाइम पे, लेकिन इसकी डिपेंडेंसी यहां पे नंबर ऑफ मोल्स पे भी आ रही है। टेम्परेचर्स में कोई भले बदलाव नहीं करे, लेकिन नंबर ऑफ मोल्स तो बदल रहे हैं ना। तो यू की डिपेंडेंसी आती है नंबर ऑफ मोल पे यहाँ पे, क्योंकि बाकी फैक्टर्स कांस्टेंट है अपने पास, बाकी के फैक्टर्स अपने पास कांस्टेंट है, टेम्परेचर वाला पार्ट हमारे पास कांस्टेंट है, सीवी कांस्टेंट है। तो भैया U equals to number of moles पे डिपेंडेंसी आती है, यानी कि as N get doubled, number of moles get doubled, therefore internal energy also get doubled, also get doubled. इसलिए इंटरनल एनर्जी भी क्या हो जाएगा इस केस में, डबल हो जाएगी भाई। तो उसने पूछा कि कोई बदलाव आएगा क्या, वो डबल हो जाएगी? तो हाँ सर, इंटरनल एनर्जी डबल हो जाएगी क्योंकि नंबर ऑफ मोल्स डबल हो गए हैं यहाँ पे, ठीक है। नंबर ऑफ मोल्स बढ़ रहे हैं, इसीलिए वहां पे इंटरनल एनर्जी में चेंज आ रहा है। इंटरनल एनर्जी इसीलिए बढ़ रही है क्योंकि नंबर ऑफ मोल्स बढ़ रहे हैं, ठीक है। <coughs> समझते हो क्वेश्चन नंबर 10? तो भाई छाप लो, यही बातें हैं, जल्दी से नोट करें फिर हम आगे बढ़ते हैं भाई। हो गया, नोट किया सभी ने? यहां पे आओगे फटाफट से ये सारी बातें भी लिख लेना। इंटरनल एनर्जी की डिपेंडेंसी नंबर ऑफ मोल्स पे भी तो है, बाकी के फैक्टर अगर कांस्टेंट हो जाएंगे तो नंबर ऑफ मोल्स तो अभी बाकी है भाई, वो भी डबल हो जाएगा, ठीक है। हो गया, नोट किया सभी ने, नोट कर लिया? चलिए भाई, सो क्वेश्चन नंबर 10 समाप्त हुआ। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। कहते हैं भैया जब एक टायर फटता है, the air coming out is cooler than the surrounding air. जब एक टायर फटता है ना, तो जो एयर अंदर से, टायर के अंदर भी तो हवा होती है भाई, है ना, तो जब टायर फट रहा है तो अंदर से जो हवा बाहर आ रही है ना वो ठंडी होती है। क्यों होती है ठंडी, ये आपको बताना है। अब सोचो जरा कि टायर फटा और टायर के अंदर से जो हवा बाहर आई वो ठंडी है बिल्कुल। क्यों है ठंडी, इसका विचार तुम्हें करना है। एक बार ट्राई करो, सोच लो, दिमाग लगा लो। पहली चीज तो आपको यह समझना चाहिए कि बर्स्टिंग ऑफ टायर कौन सा प्रोसेस होता है। ट्राई किया सभी ने? हाँ, तो सर बर्स्टिंग ऑफ टायर आता है एडियाबेटिक प्रोसेस में।
और वो भी एक्सपेंशन हो रहा है भैया, वो भी क्या हो रहा है, एक्सपेंशन हो रहा है। अब तुम खुद सोचो, टायर में जो हवा भरी होती है वो अंदर जो हवा है, अब देखो जैसे टायर फटता है तो एक्सपेंशन होगा। अब यहाँ पे अंदर जो टायर में जो प्रेशर है वो बाहर के प्रेशर से तो ज्यादा ही है भाई। टायर के अंदर जो हवा भरी होगी वो हायर प्रेशर पे होती है, है ना। तो इनसाइड एयर, या फिर मैं बोलता हूँ inside the tyre is at higher temperature. Temperature क्यों बोल रहा हूँ मैं, प्रेशर, ठीक है भाई। ये हायर प्रेशर पे है, जैसे टायर बर्स्ट होगा वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर में जाएगा, यानी उसका प्रेशर डिक्रीज हो रहा है, इसलिए मैं बोलता हूं कि वो एक एडियाबैटिक एक्सपेंशन का केस है, ठीक है। टायर के अंदर का जो प्रेशर होता है वो ज्यादा होता है, जब टायर फटता है तो बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर वो कम होता है, तो बेसिकली यहाँ पे जो प्रेशर है वो डिक्रीज हुआ, इसीलिए मैं बोलता हूँ कि ये एक एक्सपेंशन है, ठीक है। समझ रहे हो बात को? टायर के अंदर का प्रेशर कम है, जैसे टायर फटता है तो वो बाहर आता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, सराउंडिंग का जो एटमॉस्फेरिक है, जिसकी वजह से एक्सपेंशन ऑफ एयर होता है, ठीक है। तो air inside the tyre is at higher pressure and the tyre burst expands. अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ कि <clears throat> हायर प्रेशर था, बाहर सराउंडिंग का एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ये हायर प्रेशर पे बाहर सराउंडिंग में एटमॉस्फेरिक प्रेशर, और जैसे टायर फटा ये प्रेशर जो है भैया वो डिक्रीज होने लगा। प्रेशर डिक्रीज होता है तो भैया एयर जो अंदर थी उसका एक्सपेंशन हुआ। एयर का expansion, that means work is done by the air, work is done by the air. सही बात है। एक्सपेंशन में तो मैंने यही बताया भाई, गैस जो होती है वो वर्क करती है, यहाँ पे एयर है, एयर ने वर्क करा है। मुझे एक बात बताओ, जब आप वर्क करते हो तो क्या आप थक जाते हो? हाँ बिल्कुल थकते सर। अरे तुमसे कोई बोल दे कि भैया ये 10 किलो का डब्बा उठा के तुम्हें दूसरी मंजिल पे रखना है ले जाके, तो तुम 10 किलो का डब्बा उठा के जब दूसरे मंजिल तक पहुँचते हो तो थक जाते हो ना, पसीने छूट जाते हैं, हालत खराब हो जाती है। हाँ, यानी कि जब आप वर्क करते हो तो आप अपनी एनर्जी लगा रहे हो उसमें। जब आप वर्क कर रहे हो तो आप अपनी एनर्जी यूटिलाइज कर रहे हो उस केस में। तो जब भाई सिस्टम काम करेगा, जब एयर वर्क करेगी, सो वो अपनी इंटरनल एनर्जी का यूटिलाइजेशन करेगा।
जिसके कारण उसके इंटरनल एनर्जी क्या हो जाएगी भैया, डिक्रीज हो जाएगी। यहां पे work done is, work is done by the air, जिसकी वजह से उसकी इंटरनल एनर्जी डिक्रीज होगी। With the decrease in the internal energy और with the decrease in the internal energy, भैया इंटरनल एनर्जी में जो डिक्रीज हुआ है ना, with the decrease in the internal energy temperature also decreases, जिसकी वजह से क्या होता है भैया, टेम्परेचर भी डिक्रीज हो जाएगा। And the and thus and thus the air coming out is cooler than the surrounding air. लो भैया पूरा समझा दिया विस्तार में बढ़िया तरीके से। ये है कहानी हमारे क्वेश्चन नंबर 11 की। छाप लो जल्दी से, जल्दी से नोट करेंगे सभी लोग, फटाफट से नोट कर लो भाई। हो गया, नोट किया सभी ने, क्वेश्चन नंबर 11 कंप्लीट हो गया, समझ आ गई सभी को। तो चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 की ओर आते हैं। When we heat an object, जब आप किसी ऑब्जेक्ट को हीट कर रहे हो, इट एक्सपैंड्स, वो एक्सपैंड होता है। Is the work done by the object in this process? तो क्या इस प्रोसेस में work done by the object था क्या? Is the heat given to the object equal to the increase in its internal energy? क्या जो हीट आप ऑब्जेक्ट को दे रहे हो वो उसके इंक्रीज इंटरनल एनर्जी में जो इंक्रीज हो रहा है उसके बराबर है क्या? तो अब आप किसी ऑब्जेक्ट को हीट करते हो तो थर्मल एक्सपेंशन पड़ा है ना, वो एक्सपैंड हो गया। वो क्या हो गया साहब? एक्सपैंड हो गया। तो क्या work done by the object होगा इसमें, यानी कि यहाँ पे work done by the object हो रहा है, work done on the object हो रहा है, ये चीज क्लियर करनी है। दूसरी चीज कि अगर मान लो चलो हीट भी हमने दी ऑब्जेक्ट को, तो क्या वो हीट बराबर है increase in the internal energy के? ये आपको बताना है। बता पाओगे? एक बार ट्राई करो, देखो क्या आंसर बनता है इसमें। हो गया भाई, अच्छा सर जी, <clears throat> सवाल कहता है कि अगर मैं हीट कर रहा हूं किसी ऑब्जेक्ट को, यानी किसी ऑब्जेक्ट को मैंने हीट दिया तो वो एक्सपैंड हुआ, work done by the object in this process. तो क्या सर अगर वो एक्सपैंड हो रहा है तो is it the work done by the object in this process? तो हाँ भाई, it is actually the work done. So when heat is given to the object it expands. When heat is given to an object it expands. So the work done by the object, object is equals to P into delta V. Obviously बात है, work done by the object इस केस में क्या हो जाएगा, P into delta V हो जाएगा। नाउ <clears throat> क्या ये जीरो है? नहीं तो। क्या ये जीरो है? नहीं तो, बिल्कुल भी नहीं। It is not equals to zero. Now according to the first law of thermodynamics, according to first law of thermodynamics, thermodynamics का जो पहला लॉ है वो हमसे कहता है कि जो भी आप हीट किसी सिस्टम को, किसी ऑब्जेक्ट को दे रहे हो, उससे वो वर्क करेगा और फिर कुछ एनर्जी को स्टोर भी करेगा। या तो वो वर्क कर रहा है या फिर वो एनर्जी को स्टोर कर रहा है। <clears throat> Since delta W not equals to zero, therefore delta Q not equals to delta U. उन्होंने बोला है कि is the heat given to the object equal to the increase in the internal. ना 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 ना, बिल्कुल नहीं साहब, ऐसी बात मत करना, क्योंकि वर्क डन है यहां पे, work done by the object है यहां पे जो कि जीरो नहीं है। Since the work done by the object is not zero, work done by the object is not zero, therefore delta Q delta U के बराबर नहीं होगा, क्योंकि अब बात यह आती है कि भैया जो भी हीट दी है उससे वो कुछ वर्क करेगा और कुछ एनर्जी स्टोर करेगा। ठीक है, जो भी हीट आपने दी उससे वो कुछ वर्क करेगा और कुछ एनर्जी स्टोर करेगा। वो बोल रहा है कि जो हीट आपने दी है क्या वो सारा का सारा इंटरनल एनर्जी को बढ़ाने में यूज कर लेगा क्या? ऐसी बात कर रहा था। ऐसी बातें बहुत गलत होती है भाई, क्योंकि work done by the object zero नहीं है। अगर ये जीरो होता तो एक बारी के लिए मैं समझता कि ये चीज सही हो जाती। ठीक है, work done by the object zero अगर हो जाता तो ये बात कहने वाली थी, but work done by the object zero नहीं है तो ये वाली बात हम बिल्कुल भी नहीं कहेंगे। तो आपका सवाल यहां पे समाप्त होता है। वो यही पूछ रहा है कि आपने किसी ऑब्जेक्ट को हीट करा तो वो एक्सपेंड होता है, तो क्या ये work done by the object है? हाँ भाई, एक्सपेंशन हो रहा है उसका, तो वो काम कर रहा है, और वो एक्सपेंशन की वजह से जो वर्क डन का जो फॉर्मूला आता है given by P into delta V, where delta V is the change in volume. ठीक है, Delta V change in volume हो जाएगा। Work done by the object यहाँ पे जीरो नहीं हो रहा। और अगर मैं first law of thermodynamics की बात करूं तो भाई delta Q delta W plus delta U के बराबर होता है। यानी कि अगर आपने किसी सिस्टम को, किसी ऑब्जेक्ट को अगर हीट दे दी तो उससे वो काम करेगा और कुछ एनर्जी स्टोर करेगा। सीधी सी बात है, अगर तुम्हें तीन दिन से भूखा रख दिया जाए, तीन दिन तक तुम्हें कुछ खाने को ना दिया जाए और फिर तीसरे दिन तुम्हें खाना दिया जाए तो तुम क्या करोगे? सर हम खाना खाएंगे, उस खाना खाने से हम कुछ वर्क करेंगे जो कि तीन दिन से हम नहीं कर पा रहे थे, है ना। तो वो खाना खाया, उससे तुम कुछ वर्क करोगे और कुछ एनर्जी, कुछ ताकत मिलेगी तुम्हें, ठीक है। तो भाई तुम मान लो किसी जंगल में फंस गए जाके, बढ़िया तीन दिन से कुछ नहीं मिल रहा और तीसरे दिन तुम्हें खाना मिला, तो तुम क्या करोगे? सर हम पहले तो खाना खाएंगे, खाना खा के हम उस जंगल से निकलने की कोशिश करेंगे, वर्क करेंगे <laughs> और कुछ खाना हम इंटरनल एनर्जी पैक करके रख लेंगे, एनर्जी बढ़ा लेंगे अपनी, ताकि आगे भी काम आ सके। तो वाली बात है। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व समाप्त हुआ, छाप लिया होगा सभी ने। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर आते हैं भैया। क्वेश्चन थर्टीन कहता है when we stir a liquid vigorously it becomes warm. भाई किसी भी लिक्विड को कंटिन्यूअसली ऐसे चम्मच से हिलाते रहो, हिलाते रहो, हिलाते रहो तो वो हीट हो जाता है, वार्म हो जाता है वो। Is it a reversible process? क्या ये कोई रिवर्सिबल प्रोसेस है, ये आपको बताना है। तो भाई विचार करो एक बार, देखो क्या आंसर आता है। So when we stir a liquid vigorously, हाँ जी, तो वो वार्म होता है बिकॉज ऑफ द वर्क जो कि उसके ऊपर किया। अबे यार तुम ऑब्वियस सी बात है, तुम अगर स्टेयर कर रहे हो तो कुछ वर्क कर रहे हो उस केस में। हाँ, तो वो बोलता है is it a reversible process, यानी कि अगर हम तुम चम्मच को अभी ऐसे घुमा रहे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, चम्मच में ऐसे क्लॉकवाइज घुमा रहा हूं, क्लॉकवाइज घुमा रहा हूं, तो वो वार्म हो रहा है। तो बोलता है कि भैया अगर आप चम्मच को एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे तो क्या वो ठंडा हो जाएगा क्या? है? <laughs> So this is a non-reversible process. This is a non-reversible process.
मतलब कि if we stir it in opposite direction, stir it in opposite direction, अगर भैया इसको अपोजिट डायरेक्शन में हम ऐसे स्टेयर करेंगे then also the liquid warms, तो भी जो लिक्विड होगा वो गर्म ही होगा। ठीक है, तो क्या है भैया, एक नॉन रिवर्सिबल प्रोसेस है। अच्छा, रिवर्सिबल प्रोसेस क्या होता है कि भैया अगर मैंने कुछ किया जिससे कि कुछ और मिला, जैसे कि सपोज करो आ, कौन सा होता है, हम्म, अरे मैं कुछ डेली लाइफ से सोच रहा हूँ, डेली लाइफ में कुछ रिवर्सिबल प्रोसेस बताओ यार, मुझे तो सारे नॉन रिवर्सिबल याद आ रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, छोड़ो भाई, सीधी सी बात है, इसी में मैं समझा देता हूँ कि अगर आपने क्या किया, <clears throat> एक भगोने में पानी रखा, उसको ऐसे स्टेयर कर रहे हो, कर रहे हो, कर रहे हो, कर रहे हो, कंटिन्यूसली कर रहे हो, कर रहे हो, vigorously fast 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 fast, इसको आप ऐसे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा रहे हो। थोड़ी देर बाद पता चला भैया पानी गर्म हो गया, वार्म हो गया, वर्क डन किया जा रहा था उसके ऊपर, क्योंकि उसके ऊपर वर्क डन किया जा रहा था इसलिए वो वार्म हो गया। अब मैंने चम्मच को रोका और उल्टा घुमाना शुरू किया, तो उल्टा घुमाने से क्या वो पानी दोबारा ठंडा हो जाएगा क्या? नहीं होगा सर, ऑब्वियसली बात है, नहीं होता, ये तुमने भी करके देखा होगा, है ना। तो रिवर्सिबल प्रोसेस वो होते हैं कि भाई अगर आपने कोई पर्टिकुलर प्रोसेस फॉलो किया और एक रिजल्ट मिला, तो उस प्रोसेस को रिवर्स करने से आपको फिर से वही चीज मिल जाएगी जो पहले थी। ठीक है, अरे जैसे होता है ना वो हैरी पॉटर में मंत्र पढ़ोगे तो कुछ रिएक्शन हो जाएगा, उसका उल्टा पढ़ोगे तो फिर से नॉर्मल हो जाएगी चीजें, है ना। अरे ऐसा ही होता है, मंत्र को पढ़ोगे तो कुछ जादू हो जाएगा, उसका उल्टा करोगे तो फिर जादू फिर से रिवर्स हो जाएगा, वो रिवर्सिबल प्रोसेस होता है। ठीक है भाई, <clears throat> समझते हो ना, समझ गए ना पक्का? हाँ अच्छा, हाँ आ गया ना, बर्फ से वाटर को कन्वर्ट करना, मेल्टिंग ऑफ आइस। भैया हीट दे दूंगा तो क्या होगा, पानी बन जाएगा, हीट निकाल दूंगा तो क्या होगा, बर्फ बन जाएगी फिर से, है भाई। अगर बर्फ है उसको मैंने हीट सप्लाई करी, वो मेल्ट हो गया, वाटर कन्वर्ट हो गया, अगर मैं उसमें से हीट निकाल दूं तो क्या होगा, फिर से वो बर्फ बन जाएगा। तो वही बात है, है ना। चलिए भाई, ये हो गया कंप्लीट क्वेश्चन नंबर 13। आई होप सभी को समझ आ रहा है। छाप लो जल्दी से, छाप लिया, बड़े आगे, ओके। तो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 की ओर आते हैं। क्वेश्चन 14 कहता है what should be the condition for the efficiency of a Carnot engine to be equals to 1। Carnot engine की एफिशिएंसी 1 होनी चाहिए, ये कौन सी कंडीशन हो सकती है? इसीलिए आपको सबसे पहले तो कार्नोट इंजन की एफिशिएंसी पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं efficiency of the Carnot engine, तो कितने लोग जानते हैं कि वो होता है कितना? हाँ, W divided by Q1 होता है ना शायद, और यहां पे इसको लिखा जाता है Q1 minus का Q2 divided by Q1। Q1 is the heat जो कि एक्सट्रैक्टेड किया जाता है फ्रॉम द सोर्स. याद आ रहा है कुछ? ये इंजन होता है और यहां पे सिंक होता है।
ये कुछ वर्क करता है इसमें। Q1 is the heat जो कि सोर्स हमें देता है, जो हायर टेम्परेचर T1 पे है। हम कुछ वर्क करते हैं और जो बची हुई हीट होती है उसको हम क्या करते हैं, सिंक में जो कि लोअर टेम्परेचर पे है वहां पे छोड़ देते हैं। तो बेसिकली W जो होगा वो आपका Q1 minus Q2 हो जाएगा। हाँ बस ये हीट इंजन की बात चल रही है भाई अभी सारी, है ना, हीट इंजन की बात चल रही है यहाँ पे। तो ये एफिशिएंसी होता था, आपको याद होगा, ये हायर टेम्परेचर पे लोअर टेम्परेचर पे सिंक मतलब सराउंडिंग में उसको छोड़ दिया। जैसे कि सीधी सी बात है, आप जब गाड़ी चलाते हो तो क्या होता है भाई, जब गाड़ी चलाते हैं तो पेट्रोल से हम पावर एनर्जी लेते हैं, हीट एनर्जी है ना, उससे गाड़ी चली और जो बची हुई एनर्जी थी वो सराउंडिंग में छोड़ दी, इंजन गर्म हो जाता है ना, फिर तुमने देखा होगा बहुत ज्यादा। हाँ, क्या कोई ऐसी गाड़ी तुमने देखी है जिसमें कि आप गाड़ी को चलाओ फिर भी इंजन गर्म ना हो? ऐसा नहीं होता सर, इंजन गर्म होगा क्योंकि सराउंडिंग में वो हीट रिलीज करेगा, ठीक है। अब वो बोल रहे हैं कि ऐसा कोई इंजन है क्या भैया जिसमें एफिशिएंसी वन हो जाए? एफिशिएंसी अगर वन चाहते हो तो उसके लिए आपको W को Q1 के बराबर करना पड़ेगा। मतलब समझ रहे हो तुम लोग, है, जितनी एनर्जी मिली उससे सारा काम कर लिया जाए, जितनी एनर्जी मिली उससे सारा वर्क कन्वर्ट कर दिया जाए, सराउंडिंग में कोई भी हीट नहीं छोड़ेंगे, है ना। मतलब कि आपके पास एक ऐसी गाड़ी आ गई जिससे कि आपको जितना पेट्रोल से एनर्जी मिल रहा था उससे सारा वर्क कर लिया और इंजन गर्म ही नहीं हो रहा, सराउंडिंग में कोई भी हीट नहीं रिलीज करी। ऐसा कोई इंजन मिलता है? नहीं मिलता ना। तो ये पहली बात तो आइडियल कंडीशन है, ऐसा होता नहीं है। बट ठीक है, कंडीशन क्या क्या हो सकती है? तो कंडीशन हो सकता है कि W जो है, यानी कि जो work done by the engine है, वो जो हीट एक्सट्रैक्ट की है फ्रॉम द सोर्स उसके बराबर हो जाए। Work done by the engine should be equal to the heat extracted from the source, from source. या फिर एफिशिएंसी के इस फॉर्मूले के हिसाब से देखें तो Q1 minus Q2 divided by Q1, इसके हिसाब से Q2 को जीरो होना चाहिए, यानी कि heat released to the sink should be zero, surrounding में कोई भी हीट नहीं रिलीज करनी चाहिए। तो भाई कोई भी कंडीशन लगाओ, बात वही है, बात एक ही है, बस तरीका अलग अलग है लिखने का। इसका मतलब क्या है कि जो भी हीट एक्सट्रैक्ट करोगे सोर्स से उससे सारा वर्क कर दो, और मतलब हीट जो सिंक में रिलीज करो वो जीरो होना चाहिए। एक ही तो बात है वही, है ना, वो दोनों एक ही बात है। तो इसको जल्दी से छाप लो यार, क्वेश्चन नंबर 14 हमारा समाप्त हो चुका है यहाँ पे, जल्दी से छापो भैया, फिर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की ओर।
हो गया, बढ़े अगले सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर 14 के बाद क्वेश्चन नंबर 15 की ओर आते हैं। क्वेश्चन 15 कहता है कि when an object cools down, जब कोई ऑब्जेक्ट ठंडा हो जाएगा तो हीट उसमें से निकाली जाती है। ऑब्वियस सी बात है भाई, किसी ऑब्जेक्ट में से अगर हीट निकालोगे तो वो ठंडा हो जाता है। Does the entropy of the object decreases in this process? तो क्या इस प्रोसेस में किसी ऑब्जेक्ट की एंट्रोपी डिक्रीज हो रही है? सर अगर आप उसमें से हीट निकाल रहे हो तो नो डाउट उसकी एंट्रोपी तो डिक्रीज हो रही है, ये बात तो सही है। If yes, so is it a violation of the second law of thermodynamics which states that the, uh, increase, which stated in the terms of increase in the entropy? आपको thermodynamics का जो सेकंड लॉ है, जो कि क्या कहता है भाई, यूनिवर्स की जो एंट्रोपी है वो बढ़ती रहती है, है ना, यही बोलता है ना भाई, यूनिवर्स की एंट्रोपी बढ़ती रहती। तो क्या ये उसका वायलेशन है? क्योंकि आप बोल रहे हो कि यूनिवर्स की एंट्रोपी बढ़ती रहती है और उधर बोल रहे हो कि ऑब्जेक्ट की एंट्रोपी डिक्रीज हो जाएगी। So is it a violation of the rule? Is it a violation of the rule of the second law? हम्म, सोचो जरा, विचार, विचार करो यार, एक बार सोच लो जल्दी से। तो क्या लिखो भाई इसमें, ये सारी बातें, when an object cool down, heat is withdrawn from it, thus and hence the its entropy decreases. When an object, भाई जल्दी से लिख लो यार, खत्म करो, आखिरी सवाल है। Cools down, heat is withdrawn from it, hence the entropy of the object decreases. ठीक है, ऑब्जेक्ट की तो एंट्रोपी डिक्रीज होगी। अच्छा मुझे एक बात बताओ कि वो जो हीट एक्सट्रैक्ट करी है तुमने या जो हीट तुमने विड्रॉ करी है वो कहां छोड़ोगे? जो हीट तुमने विड्रॉ की वो कहां छोड़ोगे? उसको छोड़ा जाएगा सराउंडिंग में। तो कैसे लिखोगे? The withdrawn heat is release to the surrounding, the withdrawn heat is release to the surrounding, लिख देता हूं, दस इंक्रीजिंग इट्स एंट्रोपी। तो इससे क्या होगा, जो सराउंडिंग में आपने छोड़ा तो वहां उसकी एंट्रोपी बढ़ जाएगी भाई। हीट निकालोगे तो एंट्रोपी घट रही है, वहां पे उसको सप्लाई कर दिया तो एंट्रोपी बढ़ रही है। तो भैया यहां पे यूनिवर्स की एंट्रोपी की बात कर रहे हैं तो उसमें ऑब्जेक्ट और सराउंडिंग दोनों आएंगे। तो बताओ भाई क्या ये वायलेशन है कि नहीं है, विचार करो।
फिर यहाँ पे ऐसे लिख लेना, it is not a violation second law of the second <clears throat> law of thermodynamics as it states entropy of universe entropy of <clears throat> universe always increase. अरे ये क्या लिख दिया मैंने, यूनिवर्स समझ आ रहा है तुम लोगों को, मेरी राइटिंग समझ आ रही है? Entropy of universe always increasing, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं नेट एंट्रोपी की बात करूँ तो उसमें क्या है, it is the entropy of the object plus entropy of surrounding, of surrounding, ठीक है। तो भाई अगर ऑब्जेक्ट की एंट्रोपी घट रही है तो यहाँ से निकाल के आप यहाँ भी तो दे रहे हो सराउंडिंग में, and if it is overall increasing तो ये और एड ऑन करने से, सुनो ना, if it is always increasing तो यहाँ पे अगर ऑब्जेक्ट की एंट्रोपी कम हो गई तो वो हीट कहाँ गई, वो सराउंडिंग में दे दी, जिसकी वजह से सराउंडिंग की एंट्रोपी और बढ़ जाती है। तो एट the end यहाँ पे जो नेट एंट्रोपी है वो इंक्रीज ही हो रही है, तो उससे कोई वायलेशन नहीं है ये, ठीक है। यहाँ पे इसका कोई वायलेशन नहीं हो रहा, आपने ऑब्जेक्ट से हीट निकाल दी, वो सराउंडिंग में छोड़ दी, तो एटलीस्ट वो वायलेशन तो नहीं कर रहा उस चीज का, ठीक है। यहाँ पे इसका कोई वायलेशन नहीं हो रहा, बस यही है, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर 15 है भैया, जल्दी से छाप लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो अगर नेट एंट्रोपी इंक्रीज हो रही है तो यूनिवर्स की एंट्रोपी इंक्रीज हो जाएगी, और यहाँ पे आप देखो तो नेट एंट्रोपी को हम क्या लिखते हैं, ऐसे लिख दूँ, as net entropy increases, increases. लो भाई ये सारी बातें हो चुकी है, ठीक है। तो नेट एंट्रोपी तो इंक्रीज होगी, ऑब्जेक्ट की भले से घट जाए, वहाँ सराउंडिंग तो बढ़ रही है ना, तो overall the net entropy increases, जिसकी वजह से यूनिवर्स की एंट्रोपी इंक्रीज होती रहेगी। This is according to the second law of thermodynamics. तो इसका कोई वायलेशन यहाँ पे नहीं हो रहा है। तो भाई कहानी समाप्त हुई क्वेश्चन नंबर 15 की, उम्मीद करता हूँ सबको समझ आ गई है। तो आगे बढ़ते हैं भाई और खत्म करते हैं हमारे इस क्वेश्चन फॉर शॉर्ट आंसर्स के सिलसिले को।
भैया यहाँ पे जो 15 सवाल कराए हैं, उम्मीद करता हूं आपको बढ़िया तरीके से समझ आ गए होंगे। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं रही होगी। लेकिन फिर भी कोई भी क्वेश्चन में डाउट अगर आता है उसको मेंशन करें कमेंट सेक्शन में, सो दैट मैं या फिर मेरी टीम में से कोई भी आपकी हेल्प करेगा, डेफिनेटली हेल्प करेगा आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में। और इसके अलावा भाई वीडियो अगर दोबारा देखना है तो बेटर है आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि www.magnetbrains.com पर आइए, क्योंकि यहां पे ये सारी वीडियोस आपको चैप्टर वाइज सीक्वेंस में अरेंज की हुई मिल जाएगी। साथ ही साथ ये वीडियोस आपके लिए एब्सोल्युटली फ्री है, यानी कि किसी भी वीडियो को आप कितने बार भी देखो Magnet Brains से आपको कभी कोई तकलीफ नहीं होगी, ठीक है। बाकी ये चीजें अपने दोस्तों तक भी पहुंचा दीजिए, उनको भी बोल दीजिए कि भैया अगर तुम्हें भी फ्री में क्वालिटी एजुकेशन चाहिए so Magnet Brains is the perfect platform, आके ज्वाइन जरूर कर लेना, ठीक है। और चलिए भाई इसी के साथ समाप्त करते हैं हमारे आज के सेशन को। नेक्स्ट सेशन ऑब्जेक्टिव 1 का होगा, तुम्हें पता है एमसीक्यूज होते हैं, सिंगल ऑप्शन करेक्ट, मजा आएगा सॉल्व करने में, ठीक है। तो अगले सेशन को मिस मत करना। बाकी भाई मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।